आज बात करेंगे Yamaha की एक all new upcoming best naked sport segment की बाइक के बारे में, जो कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में बहुत जल्द Yamaha लॉन्च करने वाला है। बाकी ये बाइक इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी टाइम से अवेलेबल है Yamaha की T F X one fifty नाम से। बाकी ये बाइक काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रही है और इंडियन टू व्हीलर मार्केट में Yamaha की टी एफ एक्स वन फिफ्टी का काफ़ी टाइम से वेट किया जा रहा है। Yamaha इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में Yamaha M slash one fifty नाम से लॉन्च करेगा। ये एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक है। इस बाइक के लुक्स, डिजाइन, स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, जिसकी वजह से Yamaha लवर बहुत टाइम से इस बाइक का वेट भी कर रहे हैं। आज की इस वीडियो के अंदर मैं Yamaha की M slash वन फिफ्टी के बारे में आपको मैक्स इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो आप विदाउट स्किप की इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए कि ये बाइक कब आने वाली है, इस बाइक में कितनी पावर देखने को मिलेगी, बाइक में क्या क्या फीचर ऑफर किए जाएंगे एंड बाइक के ex showroom and on road price क्या रहने वाले हैं। चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Yamaha की M slash वन फिफ्टी की परफॉर्मेंस के बारे में कि इस बाइक में आपको क्या पावर दी गई है एंड क्या आपको इंजन में लाइक परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। बाइक में वन फोर्टी नाइन सीसी का four stroke single cylinder S O H C four valve engine देखने को मिलेगा। Sixteen point zero nine B H P की पावर देखने को मिलेगी। बाइक में फोर्टीन पॉइंट थ्री न्यूटन का टॉर्क देखने को मिलेगा। नो डाउट ये बाइक एम टी फिफ्टीन से काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस आपको ऑफर करेगी because इसमें आपको टॉर्क ज़्यादा दिया जा रहा है। ओके, यहाँ पर आपको six speed gear box transmission दिए जाएंगे। आपको पता है कि Yamaha की कोई सी भी बाइक एक सौ पचपन सीसी की हो चाहे दो सौ सीसी की हो, उसमें आपको six speed gear box transmission देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से Yamaha का इंजन काफ़ी ज़्यादा रिफाइन और रिलायबल रहता है एंड साथ ही परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा ऑफर करता है। यहाँ पर आपको असिस्टेंट स्लीपर क्लच देखने को मिलेगा। बाइक में side stand engine cut off switch का फीचर भी ऑफर किया जाएगा एंड बाइक के अंदर आपको फ्रंट में अपसाइड डाउन फ्रंट फोक्स देखने को मिलेंगे गोल्डन फिनिशिंग के साथ थर्टी सेवन एम के। एंड दोस्तों बाइक के रियर पार्ट में आपको swing arm shock absorber suspension देखने को मिलेंगे। Yamaha की ये बाइक आपको डेल्टा बॉक्स फ्रेम पर देखने को मिलेगी। बाइक में काफ़ी अच्छे डायमेंशन ऑफर किए जाएंगे, लाइक साथ ही आपको 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी। बाइक काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, जिसकी वजह से पावर टू वेट रेशियो की वजह से बाइक की टॉप एंड परफॉर्मेंस आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। 135 केजी का कर्व वेट है, 164 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है, 805 mm की आपको सीट हाइट देखने को मिलेगी। एंड बात करें अदर फीचर्स के बारे में, बाइक में फुल्ली डिजिटल एलसीडी टाइप का इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलेगा, लाइक M T fifteen V two की तरह, जिसमें आपको बाइक से रिलेटेड सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर देखने को मिलेंगे। बाइक में ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप होगा। फ्रंट में आपको फुल एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने को मिलेगा एंड टेल लाइट आपको एलईडी देखने को मिलेगी, साथ ही क्लस्टर के साथ। एंड बाइक के अंदर इंडिकेटर आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट में एलईडी ऑफर कर सकता है Yamaha। बाकी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर इस बाइक में आपको हेलोजन इंडिकेटर देखने को मिलते हैं, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं, जैसे कि आपको एम टी फिफ्टीन we to के अंदर ऑफर किए जाते हैं हेलोजन, बट इसमें आपको एलईडी भी देखने को मिल सकते हैं। एंड बात करें बाइक के ब्रेक्स एंड टायर के बारे में, तो बाइक के फ्रंट में 267 mm की हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क प्लेट देखने को मिलेगी एंड बाइक के रियर पार्ट में 220 mm की हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क प्लेट देखने को मिलेगी विद सिंगल चैनल एबीएस और डुअल चैनल एबीएस दोनों वेरिएंट इसके लॉन्च किए जाएंगे Yamaha की तरफ से, जिसके दोनों ही प्राइस में आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। लाइक दोनों वेरिएंट के प्राइस में आपको थोड़ा थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेगा।
फ्रंट में आपको 110 बाई सेवेंटी एम का टायर देखने को मिलेगा and rear part 130 by seventy के देखने को मिलेगा, जो कि दोनों ही टायर आपको टेन स्पोक एलॉय व्हील के साथ ट्यूबलेस टायर ऑफर किए जाएंगे। तो दोस्तों बाइक में आपको काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग सिस्टम ऑफर की गई है, जिसकी वजह से सेफ्टी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। और बाइक में काफ़ी चौड़े टायर ऑफर किए गए हैं, जिसकी वजह से राइडिंग करते समय आपको लाइक बाइक काफ़ी अच्छी ग्रिप ऑफर करेगी। ये बाइक बड़े आराम से आपको 40 टू 45 किलोमीटर पर लीटर के अप्रॉक्सीमेटली माइलेज ऑफर करेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी कलर स्कीम देखने को मिलेगी, जो कि इंटरनेशनल मार्केट में ये बाइक काफ़ी सारे कलर ऑप्शन ऑफर करती है। लाइक रेड विद ब्लैक एक कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको, ब्लू विद व्हाइट एक देखने को मिलेगा, green with grey and all black. ये फोर कलर स्कीम आपको इंटरनेशनल मार्केट के अंदर देखने को मिलती है। तो डेफिनेटली आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट में भी ये सारे कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे, बल्कि और आपको डिफरेंट कलर भी देखने को मिल सकते हैं इंडियन टू व्हीलर मार्केट में। मैं आपको बता दूं Yamaha की M slash वन फिफ्टी काफ़ी ज़्यादा लाइक बेस्ट प्राइस पॉइंट पर आने वाली है। आपको पता है कि Yamaha की F G B four like एक लाख पचास हज़ार के अराउंड आती है और Yamaha की एम टी फिफ्टीन दो लाख से ऊपर आती है। लेकिन दोस्तों ये बाइक आपको इन दोनों प्राइस सेगमेंट के बीच में देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से इस बाइक की सेल काफ़ी ज़्यादा इंडियन टू व्हीलर मार्केट में होंगी। बाकी दोस्तों लुक्स और डिज़ाइन स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। इस बाइक का fuel tank dual colour combination के साथ आता है एंड स्प्लिट सीट देखने को मिलती है। लाइक आपको काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप का एग्जॉस्ट सिस्टम देखने को मिलता है एंड बाइक में वाइट टायर होने की वजह से लाइक बाइक का लुक जो है काफ़ी ज़्यादा लाइक बल्कि अग्रेसिव लगता है, जिसकी वजह से इस बाइक को definitely Indian two wheeler market में लोग बाय करेंगे। और मैं आपको बता दूं Yamaha lover M slash one fifty का काफ़ी टाइम से वेट भी कर रहे हैं, तो वो तो डेफिनेटली इस बाइक को बाय करेंगे। बाकी दोस्तों Yamaha की M slash वन फिफ्टी से रिलेटेड कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। हम मिलते हैं आपसे अगली और एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.